जय श्री राम मेरे प्यारो, मैं Ritik Baghel स्वागत करता हूं आप सभी का आपके YouTube channel BAGHEL Classes पर। और आज की वीडियो में बात करेंगे कक्षा दसवीं के गणित के त्रैमासिक परीक्षा के solution के बारे में। तो जो पहला क्वेश्चन दिया है वो दिया है हमारा सही विकल्प चुनिए। तो आइए हम देखते हैं इसके solution को। पहला है हमारा बारह और पंद्रह का एचसीएफ होगा, तीन होगा, आप निकाल के देख लीजिएगा। दूसरा, यदि द्विघात बहुपद a x square plus b x plus c के शून्यक अल्फा और बीटा हो तो अल्फा प्लस बीटा का मान होगा माइनस बी बटे ए। जी हाँ मेरे प्यारो, थर्ड क्वेश्चन है हमारा, यदि ए वन बटे ए टू बराबर बी वन बटे B two not equal to C one upon C two, तो रैखिक समीकरण युग्म a one x plus b one y plus c one is equal to zero तथा a two x plus b two y plus c two is equal to zero का कोई हल नहीं होगा, नो solution, है ना। यदि द्विघात समीकरण, नेक्स्ट है हमारा, यदि द्विघात समीकरण a x square plus b x plus c बराबर जीरो के मूल समान है तो समीकरण के व्यक्तिकर का मान होगा जीरो, क्योंकि d is equal to zero होता है हमारा। नेक्स्ट है हमारा ए पी दस सात चार का तीसवां पद होगा माइनस के सतहत्तर। नेक्स्ट है दो समरूप त्रिभुजों की भुजाओं का अनुपात चार रेसो नौ है तो त्रिभुज के क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा, इसका स्क्वायर यानी वर्ग हो जाता है चार का सोलह, नौ का इक्यासी। हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे जो कि हमारा रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। तो रूट टू एक क्या है, अपरिमेय संख्या है, हमको पता है। द्विघात बहुपद में शून्यकों की अधिकतम संख्या दो होती है। समीकरण two x one two x plus y equals to k में यदि एक्स बराबर टू और वाई बराबर एक हो तो के का मान पाँच होगा प्लस का। एक समीकरण पी एक्स बराबर जीरो जहां पी एक्स की घात दो का बहुपद हो तो समीकरण कहलाती है द्विघात समीकरण। यदि ए बी सी समांतर श्रेणी में है, तब बी और तब बी को ए और सी का क्या कहेंगे, समांतर माध्य कहेंगे। समरूप त्रिभुज की संगत भुजाएं समानुपातिक होती हैं। नेक्स्ट है सही जोड़ियां, है ना, मैच द फॉलोइंग। नौ और सत्ताईस का एलसीएम सत्ताईस होता है भाई। रैखिक बहुपद की घात एक होती है। X plus two y plus three बराबर जीरो में यदि x की वैल्यू जीरो हो तो y, है ना, इसको जीरो रखेंगे जो उधर जाएगा माइनस का थ्री हो जाएगा, ये अपॉन में आ जाएगा तो थ्री अपॉन टू। नेक्स्ट द्विघात समीकरण एक्स स्क्वायर माइनस वन बराबर जीरो के मूल क्या होंगे, प्लस वन और माइनस वन, है ना, ये फोर्थ है हमारा, सॉरी। समी समांतर श्रेणी का एनवा पद ये है fifth, a n is equal to a plus n minus one d formula, सभी वर्ग होते हैं समरूप, तो लगातार दिए है ना, ऊपर के दो छोड़ दीजिए और नीचे का एक छोड़ दीजिए। अब नेक्स्ट हमारा एक शब्द वाक्य में उत्तर दीजिए। यदि किसी द्विघात समीकरण के व्यक्तिकर का मान ऋणात्मक हो तो उस समीकरण के मूलों की प्रकृति कैसी होगी, कोई वास्तविक मूल नहीं होंगे भाई, कोई वास्तविक मूल नहीं आएंगे इसके। नेक्स्ट है हमारा एपी फोर सिक्स एट चालीस में पदों की संख्या बताइए, उन्नीस होंगी, क्योंकि आप दो का फाड़ा पड़ेंगे तो बीस बार चालीस आएगा, लेकिन दो नहीं दिया है, चार से दिए, दो का डिफरेंस है तो उन्नीस। क्या भुजाओं छः सेंटीमीटर, आठ सेंटीमीटर एवं टेन सेंटीमीटर से निर्मित त्रिभुज समकोण त्रिभुज होगा, बिल्कुल हो गई, हाँ जी, क्योंकि ये ट्रिपलेट्स होता है, ये आपको याद होना चाहिए। नेक्स्ट, पाइथागोरस प्रमेय का कथन लिखिए, जो आपकी बुक में दिया है, मैं पढ़ के बता देता हूँ आपको, है ना। एक समकोण त्रिभुज में कर्ण का वर्ग शेष दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर होता है, ये पाइथागोरस का प्रमेय का कथन है। नेक्स्ट, बिंदु ए वन टू और बी थ्री फोर को मिलाने वाली रेखा के मध्य बिंदु के निर्देशांक क्या होंगे? मध्य बिंदु क्या होता है? X one plus Y one upon two और X two plus Y two upon two, यानी इसके पहले को जोड़ेंगे और टू से डिवाइड देंगे। एक और तीन, एक और तीन होते हैं चार, और चार के आधे होते हैं हमारे दो, और दो और चार होते हैं छः, छः के आधे होते हैं तीन, सॉरी, तो टू और थ्री इसके कोऑर्डिनेट्स होंगे। किसी त्रिभुज के शीर्षों के निर्देशांक चार तीन दो माइनस तीन तथा माइनस तीन पाँच है, उसके केंद्रक के निर्देशांक क्या होंगे? क्या करते हैं, इसको जोड़ते हैं, पहला X one plus Y one plus Z one upon three और X two plus Y two plus Z two upon three, तो चार और दो छः, छः में से तीन गए तीन, और तीन का तीन से डिवाइड किया तो एक, इसमें जोड़ो तीन से तीन गए तो जीरो, पाँच का तीन से डिवाइड किया तो पाँच बटे तीन, ये इसके निर्देशांक होंगे। अब चलते हैं सत्य और सत्य पे। क्या है पहला हमारा, एक प्राकृत संख्या का अभाज्य गुणनखंड उसके गुणनखंडों के क्रम को छोड़ते हुए अद्वितीय होता है, ये स्टेटमेंट आपका दिया हुआ है, तो ये आपका ट्रू होगा, यानी कि सत्य होगा। ए एक्स प्लस बी बराबर जीरो एक अद्विघात समीकरण है, असत्य है ये आपका, है ना, ये लीनियर है ना, रैखिक समीकरण है। यदि एक त्रिभुज के दो कोण एक अन्य त्रिभुज के क्रमशः दो कोणों के बराबर हो तो त्रिभुज समरूप होते हैं, बिल्कुल होंगे, सत्य है बिल्कुल, है ना, दो दूसरा दिया तो तीसरा अपने आप हो जाएगा। किसी बिंदु का भुज शून्य है और कोटि तीन है तब वह एक्स अक्ष पर स्थित होगा, गलत है भाई, वाई अक्ष पर होगा वो, कोटि आपने जीरो दे दिया, भुज जीरो दे दिया सॉरी। यदि किसी बिंदु P के निर्देशांक दो पाँच हो तो P को भुज कहते हैं, बिल्कुल नहीं कहते, कोटि कहते हैं, असत्य है। नेक्स्ट, मूल बिंदु से बिंदु एक्स वाई की दूरी under root X square plus Y square है, बिल्कुल भाई ये तो सही है आपका। ये थे आपके ऑब्जेक्टिव। अब हम चलते हैं क्वेश्चनों पे। क्वेश्चन मैंने आपके सारे देख लिए, जो मैंने आपको इंपॉर्टेंट लगवाए थे उसी में से आपका पूरा पेपर आया है। अगर आपने उसको नहीं देखा है तो आगे आने वाले समय में आप उनके अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए, आपसे यही मेरी रिक्वेस्ट है। तो आज की वीडियो में इतना ही। I hope आपका पेपर बहुत अच्छे तरीके से गया होगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए wish you all the very best, have a great day, जय हिंद।